वेलकम फ्रेंड्स आज की क्लास हम बात कर रहे हैं विडियो मेंस का एक्जाम जो की 9 जुलाई को होने वाला है इसके कुछ मोडल टेस्ट पेपर से हमस्व करेंगी यह आज हम मौडल पेपर स infantry coaching सेटर उसका मोडल पेपर है और काफ़ी अच्छा मोल पेपर है टोटललस से 160 क्यूशन से और जैसा गिए हमारे मेन एक्जाम में आए गा सेम उसी टाइप का paper का pattern नहीं है तो हो सकता है इसमें से कुछ question आ जाए या इस तरह के question आ जाए इसलिए हम इसको solve करता है ठीक है? चलो देखते हैं पहला question किस शब्द का संधी विचेद सही नहीं है हिंदी है पहले हिंदी दे रिखिए और कुछ रगाय किसका संधी विचेद सही नहीं है तो पहला question है अपने पास पहला option है महात्म महामात्म है ना तो महाधन आमात्य दूसरा option है बयकरांद का बय दन आकरांद्र तिसरा है स्नेयाविष्ट स्नेयादन अविष्ट झूर्य वहतले हो और चाहता है कंटकंने का है कंटट धन डिरखने यह सउसर्ण का अगला आपने पास question number second, निम्न में से किसका संधी विशेत, सही संधी विशेत का उधारान है, ठीक है, दूसरे question देखना है में, तो पहला है अनुधन छिन, अनुचिन, फिर second option है, चतुधन श्लोकी, चतुश्लोकी, तीसरा है तथा दन एव, तथेव, और चोता है, स्वधन इरिनी, तो बन गय समास के हैं, दो-दो के कॉंबिनेशन दे रहे हैं, और आपको देखना है, सभी शब्द अपादन ततपुरुष के कैसे हैं, अपादन मतलब से अलग होना है, जब हम कारेक्चेन देखते हैं, तो अलग होने के समद में कौन सा समास, कौन सा शब्द है, वो हमें देखना है, है पहला है अमचूर और दयादर ठीक है तो इसमें देखो अमचूर नहीं आトप टोनों में से बड़ियां से लग रहा है याá कुछर अगला कुछरन उपने पास 11e actually number 4 मुंखारविंद शब्द में कौन साथ होテा ठीक है, मुखारविंद शब में कौनसा समासे वो देखना है पहला अभी विभाव, दूसरा तत्पुरुष, किसरा कर्मदारे और चोता है बहुबरी ही, तो मुखारविंद में कौनसा आता है, कर्मदारे समास आता है याद रखना है मुखरविन ने कौन सा है मुखर विदनाएगा कर्मधरे समास अपने अगला question ने अपने पास question number five कि शब्द में सबसे कम उपसरग प्रयूप्थ हुए हैं सबसे कम उपसरग कहां प्रयूप्थ हुए हैं वो बताना है पहला है अभ्यागत अभी दन आगत मतलब अभ्यागत होता है ठीक है अभी और आ दो उपसर्ग आ रहे हैं फिर दूसरा है अव्यवस्तित और तिसरा है अवलोकन और चोता है प्रतियूत पकार देखो पहला option दूसरा option और चोथा option इन सब में दो-दो उपसर्ग काम में आयोए हैं लेकिन जो अवलोकन है उसमें अवधन लोकन यानि एक ही उपसर्ग है तो अपना question का option से हो गया C अगला question ने अपने पास चटा प्रोनति शब्द में उपसर्ग कौन सा है प्र, प्रह, प्रो या प्रन तो प्रोनति शब्द में जो उपसर्ग वो है प्र, प्रधन, उन्निती मतला प्रोनति होता है ठीक है अगला है अपने पास question number 7 किस शब्द में गार प्रते का प्रियोग नहीं हुआ है ठीक है किसमें गार नहीं हुआ है वो देखना है मैं कुशन नमबर सेवंद देख रहा है पहला है स्नानागार दूसरा है यादगार तिसरा है मददगार और तिसरा है रोजगार तो ऑप्शन नमबर जो अपने पहला दे रहा है स्नानागार उसमें क्या था स्न अधुनातन अधुनातन आतन फिर है दुसरा अस्तित्म तिसरा आगने और चोता है निश्काशित तो सब्सक्राइब होगा अपने निश्काशित ठीक है नी उपसरगे और प्रते है इद ठीक है इसी तरह से अगला क्यों को फूर नंबर 9 क्यों कि अधुर्वन नाइन में क्या पूछ रही है कि से विकल्प में सही मेल नहीं है ठीक है यहां पर कुछ शब्द दे रहे हैं और उनके अर्थ दे रहे हैं और किसमें नहीं मिला रखा है वो देखना है पहला है मेध यानि चर्बी और मेध यानि हवन दूसरा है चीर यानि हमेशा और चीर यानि वस्ट तो दूसरा तो सही है तिसरा है करी करी यानि हाथ और कीर यानित होता है ये भी सही है अगला आ रहा है मात्र मतलब केवल और मात्री मतलब माता ये भी सही है तो पहला option अपना सही नहीं है मेद मेद चर्बी दे रखा है मेद का मतलब मेद धह यानि हवन होता है और मे, द, यानि चर्वी होता है तो इसमें उल्टा मिला रखा है इनोंने तो नवे का option पहला सही है अपने ठीक है? Q10 इन में से किस शब्द युक का अर्थ अलग है? वो देखना अपने पहला दूत और दूत दूत का मतलब होता है संदेश वाहक और दूत का मतलब है जुए का खेल ये सही बात है पहला मेला रखा है सही इनोंने और चूता है अगला option है मेल मतलब मिलन और माईल यानि गंदगी ये भी सही है फिर आता है शोक शोक यानि खेद और शोक यानि रूची ठीक है? ये भी सही है और अगला है श्रावन, श्रावन मतलब सुनना होता है और श्रावन मतलब कान होता है यह अलग मिला रखा है यह भी मेल है ठीक है गलत कौन सा है अपने ओप्शन D ठीक है अगला क्यूशन है अपने नेपथ्य का मतलब क्या होता है वो बताना है रंगमंच के परदे के पिछे का स्थान या रंगमंच के पिछे का स्थान है C है रंगमंच पर नाटक खेलन का स्थान और D है रंगमंच के आगे का परदा तो सही option अपने रंगमंच के जो पिछे का परदा होता है ना उसको हम नेपथी बोलते हैं तो option B सही है अपने ठीक है अगला आता है question number 12 क्या कहता है question number 12 देखो वाक्यांच के लिए एक शब्द के संदर में असंगत कौन सा है असंगत मतलब गलत option देखना है पहला जिससे क्रय किया गया हो उसे हम क्रीट कहते हैं तो सही बात है दूसरा है जिसका हाथ बहुत तेज जलता हो उसको बोलते हैं शिप्रहस्ट ये भी सही है तिसरा है जो क्रतिम वेश दारन कर लेता है उसे छदमी कहते हैं ये भी सही है और चोथा option है सुन्दर और लंबे बालो वाले इस तरी को विकेशनी कहते हैं नहीं ये गलते ठीक है तो चोथा option अपना सही है अगला किस वाक्यांच के लिए सही शब्द लिखा गया है पेला इश्वर पर विश्वास करने वाला नास्तिक नहीं आस्तिक होता है ठीक है हमें सही देखना है कलम की कमय खाने वाला मसीज जीवी नहीं ये भी गलते अगला है जिसका योवन शत नहीं हुआ हो उसको शत योवन कहेंगे क्या नहीं अख शत योवन कहेंगे उसको ठीक है अगला जिसको पुरो जन्मे की बाते यादे उसको जातिस मर कहते हैं बिल्कु सही जिसको पुरो जन्मे की बाते यादे वो जातिसमर कहलाता है तेरेवे क्यूशन का D option सही है अगला है क्यूशन नमबर 14 यानि 14 इसमें असमेलित विलोम शब्द देखना है कौसा गलत विलोम शब्द है वो पहला है कलुशित निश कलुशित सही है यह दूसरा है उर्दवमुक और अवांगमुक यह भी सही है अगला है क्रश और स्थुल यह भी सही है और D option है प्रदोश और गोदुली यह गलत है ठीक है और यही है में देखना था चलो आगे देखते हैं क्यूशन नमबर 15 क्यूशन नमबर 15 क्या कहता है किस विकल्प में विलोम उचित नहीं है विलोम शब्द दे रखे हैं लेकिन कौँ सा विलोम शब्द उचित नहीं है वो देखना है क्यूशन नमर 15 में पहला निंद्य स्तुत्य शही है सही है या या यूप्म अगला उप्षन है पतिवरता और कुल्टा ये भी सही है तीसरा है परितोष और संतोष ये गलत है ठीक है परितोष का विलोम शब्द होता है दंड ठीक है तो पंद्रा का उप्षन होगी आपने सी अगला है क्यूशन नमर 16 किस विकल्प के सभी शब्द परियावाची नहीं है ठीक है किसके परियावाची नहीं है सभी शब्द वो देखना है तो कमल, पुंड्रीक और पयोद पहला कौन सा है अपने कमल, पुंड्रीक और पयोद सही नहीं यह देखना था और देखो पहले ही सही है अपने ठीक है ना फिर गंगा शेलजा तरी पता यह सारे गंगा के हैं मेग बहालग पयोद्धी यह सारे मेग के हैं सूरी परपागर और अरक यह सारे सूरी के हैं तो पहला अपना option सही हो गया अगला क्यूशन है इन्वे से किस विकल्प के सभी शब्द परियाई वाची नहीं है इसमें याद रखना नहीं है पहला पटू, निपून और दबंग तो यही सही हो गया अपने ठीक है और वक्तिरिक कुटिल यह सही है चंद्रिका जोसना उजियारी यह भी सही है अगला है क्यूशन नम्बर अठारा किस विकल्प में सभी शब्द शुद नहीं है और पोई शुद देखना था ठीक है तो देखो यहां पर अत्रंग सहीot जुजिविशा भी सही सभाएं और प्रोड भी सही तो पहले बोल्व कर दिखें एगले में को आशिर राद आपने बिल्ट रखाएं अंतर राश्टी गिल्ट तो पेहला ओप्शन सही हो घ्रावे का ऑप्शन औरुषास 9 क्या कहता है कि लोगता है अनुटीर्ण होने की आशंका है I a कहीं लिरे सब्सक्राइब लेको फूर्म को अनुतन होने का शत शक नहीं रहुके तो हुट होगया अरत्व में प्राथकाल का संवें बहुत स्वावनाद्रश होता है कुछ्छन यह सळी के स kartal जंगल में प्रातर काल का समय बहुत सुहाओन अद्रेश्ट होता है, ठीक है यह गलत है अपना, और अगला है मेरे से मत पूछो नहीं, मुझे मत पूछो यह होता है, तो 19 वे का पहला ओप्शन सही है अपना, अगला कुशन है, निन्यानवे के फेर में पढ़ना मुहारय का सही अर्थ कौन सा है, ठीक है, परिवार के जंजटों में फसे रहना है, दुसरा, धन जोडने में लगे रहना, तिसरा, मुर्खता के कायरे कर बेठना, और डी है किसी के चक्कर में पढ़ जाना, तो याद रख क्या है, ठीक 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 नहीं लोकोक्ति का सही अर्थ क्या है प्रभूता पाई काई मद नहीं इस लोकोक्ति का सही अर्थ बताना है पहला है उच्छ स्वपने देखना उच्छ सपने देखना सेकर्ड ओप्शन है मन की इच्छा पूरी करना तिसरा है उच्छ पद प्राप्त करके किस से गमंड नही होता और डी है गमंडी हो जाना ठीक है तो देखो इस लोकोक्ते से पता चल रहा है प्रबुता पाहि काही मत नहीं यानि उसने उचा पत तो पाल लेकिन उसे किसी बात का मत यानि गमंड नहीं है तो तिसरा उप्षन सी सही है अपना ठीक है अगला है क्यूशन नंबर 23 तेईस, सुपर एनुशन का मतलब क्या है? इंग्लिश रब्द, इंग्लिश मीनिंग देर रखा इसका हिंदी में अर्थ बताना है, सुपर एनुशन, ठीक है? तो पहला है अर्थ बार्षी की, दूसरा है सेवा निवरती, तीसरा है बर्खास्त, और चोथा है सेवा आवती, तो सुपर एनुशन का मतलब होता है सेवा निवरती, ठीक है? जिसको हम रिटार्मेंट बोलते हैं उसको सुपर एनुशन भी कहते हैं, ठीक है? अगला है अपन मतलब बता अनिवारिता यह नहीं होगा जस्टिफाइड यह भी नहीं है अर्जेंट अतियावशक और अनवोइडबल तो अपना सही कुन सा है अनवोइडबल मतलब अपरी हायरी चोईसे कुशन का डी आंसर सही है ठीक है तो इस तरह से अपने यह चोईस कुशन आएंगे हि पचिस देखते हैं इसमें आपको वर्ड और उसके सिनोनिमस दे रहे हैं जो आपको मेच करवान है ठीक है पचिस से कुशन में देखो पहले हैं Petition प्रिटिशन का मतलब होता है अप्री तो पहले में दूसरा मिलाना है दूसरा है अदूसरे का दोको तीसरा मिलेगा इरेश दूसरा और दूसरे में तीसरा यारी डियोक्षिन सही हो गया ठीक है इस तरह से क्यूशन हो गाई है अगला है कि अपने पास क्यूशन नमबर चब्वीस कि दोशन नमबर 26 क्या गयता है कि आपको करेक्ट एंट्रोनिम्स देखना है ठीक है इवेंसेंट का एंट्रोनिम्स क्या होगा इवेंसेंट का एंट्रोनिम्स यानि वीलोम शब्द देखना है इमिनेंट पर्मानेंट परेसीव और सिन्फूल तो इंवेंसेंट का मतलब होता है मतलब जो बहुत जल्दी तूट जाए या जो अर्स थाई है उसको बलते हैं ठीक है तो इसका अपॉजिर क्या हो जाएगा पर्मानेट याली जो स्थाई है ठीक है तो यह 26 कुशन का अंसर है अगला है अपने पास क्यूशन नमबर 27 इस चो चूज दक करेक्ट ओप्शन ऐगिवन आइडम डेको अइडम दे रखाए इसका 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 है इन हाइ स्प्रेट हाइ स्प्रेट का मतलब क्या होता है वो देखना है फूल ओर ए इन तूजियाजम डेको तो यह होता है न फूल ओप रने इन्फूजियसम्ट का मतलब क्यों होता है इन हाइ स्प्रेट पहले से होगी आपने अगला है Qarde he Sellous Through दो शार्फ रप्रैक्टिस सब्सक्राइब कए इसका मतलग देखना ना है में क्यूशन नंबर 18 का तो शार्प ते इससे मतलब सथ होंएस्ट ठीक है अठेसर का यह सही है अगला है question number 29 इसमें feeling the blanks वाले question है the train pulled फिर blank आगया the station and mood फिर blank the tracks ठीक है तो दोनों blank में क्या आएगा आपको feel करना है तो पहले वाले blank में आएगा आएगा आपने the train pulled out of the station and moved along the tracks तो option कौन सा हो गया आपने भी हो गया ठीक है अगला है question number 30 as I was passing as I was passing as I was passing के बाद में क्या आएगा दोको by across through या over across आएगा ठीक है sorry across ने आएगा as I was passing by house आईसा a man standing at the gate दरवाजे पर आदमी खड़ा था तो तीसवे का option हो गया आपने पहला अगला है question number 31 इसमें आपको देखना है correct narration देखना है he said to interviewer could you please repeat the question इसको change करो narration change करना है इसका हम है he requested to interviewer if he could please repeat the question नहीं यह नहीं होगा देखो इसमें होगा he requested the interviewer to repeat the question ठीक है please आ रहा ना please को बदलेंगे हम request में तो he requested to interviewer to repeat the question see option से होगे है अगला है choose the correct one word substitute be the embodiment और perfect example of इसके लिए correct one word क्या होगा वो बताना है तो इसके लिए होता होता है personified ठीक है अगला question है that which is perceptible by touch जिसको हम छोके पता कर सकते हैं उसको क्या बोलते हैं उसको बोलते हैं हम tangible छुने योग की clear अगला है अपने पास question number 34 इसमें voice change कर नहीं है आपको है ना the romance expected to concur carthage इसके voice change कर नहीं है ठीक है तो इसके voice वोगी it was accepted by the romance that they could conquer cartilage cartridge ठीक है भी option होगा अपना अगला देखो आपको question number 35 में एक paragraph दे रहका है और paragraph को पढ़के questions के answer देने है तो paragraph अला तो बहुत आसान होता है तो यह ताप paragraph पढ़के तभी आपसे question होगे ठीक है और बताता हूँ में question 36 वा है तो why does conventional education make independent thinking extremely difficult तो इसका answer हो जाएगा पहला it does not encourage encourage disagreement ठीक है अगला है अपने पास question 37 worshiping success leads to तो क्या होगा 37 का इसमें हो जाएगा accepting established practices अगला है why does most people want to find a quiet corner in life तो इसका option हो जाएगा अपने because they seek comfort उन्हों comfort चाहिए अगला है which word in the places mean bias bias का मतलब क्या होता है prejudice prejudice का मतलब होता है prejudice का मतलब होता है bias और English का last question is the word in comprehendingly in the passage means इसका मतलब क्या होगा तो इसका मतलब है without knowing ठीक है तो ये हिंदी और English के total questions थे 40 clear आप इसके बाद में questions आते हैं English के English हो गई हिंती हो गई आप है मेहत के question तो देखो में question तो यहाँ पर मेरे mobile में soul होंगे नि तो मैं आपको सिदा सिदा आसका answer बता दूँगा 41 question है इसके बाद में question नंबर 45 आता है 45 में होगा आपके question नंबर 45 का answer है D 70 70% फिर है 46 46 में option B दो answer है अगला है 47 47 में answer सही होगा आपके A 24 रुपे 16 रुपे ठीक है फिर आता है question नंबर 48 48 में option A सही है फिर आता है 59 59 में option D 10 वाला सही है फिर आता है 50 तो 50 का question का option सही है आपके 500 यानि B option फिर question नंबर 51 51 का answer B सही है 52 का B B है 33 का B B है 44 का C question नंबर 55 का B 56 का B B 57 का B B 58 का C 69 का D और 60 का भी option है आपके D इसके बाद में आते हैं question number 61 61 में पेले का है B 62 का है D 63 का है B 64 का है B 65 का है B 66 का है D 67 का है D 68 का है D 69 का भी D 70 और 70 यानि question number 70 का भी है D उसके बाद है question number 71 71 में A 72 में D यह सारे थे English के questions ठीक है आज की वीडियो में हम यही तक देखते हैं और next class में next video में हम बात करेंगे जिक्की के जितने भी questions से उनको solve करेंगे ठीक है Thank you so much झायाश बातक इसके ज chang हाई पर अभियो के अप्रावाच들 का वादावाचंव क्सेब्स